Top five best electric car in India, वो भी 2024 में। इस लिस्ट में मैंने प्रीमियम कार्स को नहीं ऐड किया है, जो कि BMW की तरफ से हमें देखने को मिलती है, मर्सिडीज़ की तरफ से देखने को मिलती है, बी ऑडी की तरफ से देखने को मिल जाती है, वोल्वो और किया की तरफ से देखने को मिल जाती है। क्योंकि इन सारी कंपनियों की इलेक्ट्रिक कार जो अभी इंडियन मार्केट में आती है वो 40 लाख से ऊपर की है और इंडियन पीपल 40 लाख के ऊपर एक इलेक्ट्रिक कार खरीदना प्रीफर नहीं करते हैं। तो 40 लाख के अंदर जितनी भी हमें इलेक्ट्रिक कार इंडिया में देखने को मिलती है उन सारे ही कारों को मैंने इस लिस्ट में ऐड किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं top five best electric car in India under 40 lakh rupees. So fifth position की बात करते हैं। फिफ्थ पोजीशन पे BYD की तरफ से हमें BYD की Atto 3 देखने को मिल जाती है। ये एक काफ़ी अच्छी दिखने वाली इलेक्ट्रिक कार है। BYD तो वैसे Chinese electric car maker company है, लेकिन ये वर्ल्ड की most selling electric car company भी है। BYD Atto 3 की बात की जाए तो ये एक प्रीमियम इंटीरियर के साथ एक अच्छा खासा रेंज भी ऑफर कर देती है। इस गाड़ी के अंदर आपको 60.48 किलोवाट आवर का ब्लेड बैटरी टेक्नोलॉजी वाला बैटरी देखने को मिलेगा, जिसके मदद से ये कंपनी 521 किलोमीटर का क्लेम्ड रेंज करती है, बट रियल रेंज आपको 450 टू 480 किलोमीटर के अराउंड देखने को मिल जाएगा। जीरो टू एटी परसेंट चार्ज होने में लगभग 50 मिनट ले लेती है ये गाड़ी डीसी फास्ट चार्जिंग की मदद से। 150 किलोवाट का पीक पावर वाला आपको इस गाड़ी के अंदर मोटर देखने को मिल जाएगा। जीरो टू हंड्रेड की स्पीड जाने में ये गाड़ी मात्र 7.3 सेकंड लेती है। इस गाड़ी के साथ आपको 8 साल और 1,60,000 किलोमीटर का वारंटी दी जाती है बैटरी के ऊपर। ये गाड़ी के साथ आपको 5 कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, blue, red, white, grey and green. इस गाड़ी की एक्स शोरूम प्राइस की बात की है तो 34 लाख रुपीज़ ex showroom price है इंडिया के अंदर। फिफ्थ पोजीशन पे एक और हमें इलेक्ट्रिक कार देखने को मिल जाती है, जो कि है Hyundai की तरफ से, Hyundai की IONIQ 5। ये एक काफ़ी अच्छी और प्रीमियम सेगमेंट की दिखने वाली इलेक्ट्रिक कार है और प्रीमियम फीचर्स के साथ भी ये गाड़ी आती है। इस गाड़ी के साथ आपको 72.6 किलोवाट आवर का बैटरी देखने को मिलेगा, जिसके मदद से कंपनी 631 किलोमीटर का रेंज क्लेम करती है, बट रियल रेंज आपको 550 के अराउंड देखने को मिल जाएगा। 160 किलोवाट का पीक पावर वाला मोटर देखने को मिल जाएगा, जिसके मदद से ये गाड़ी 0 टू 100 की स्पीड जाने में मात्र 7.6 सेकंड लेती है। 10 टू 80% चार्ज होने में ये गाड़ी लगभग 18 मिनट लेती है, वो भी फास्ट चार्जिंग से 350 वाट का डीसी फास्ट चार्जिंग सपोर्ट कर लेती है। और 350 किलोवाट के डीसी फास्ट चार्जर से इस गाड़ी को अगर आप चार्ज करते हैं तो 10% से 80% चार्ज होने में मात्र 18 मिनट ये गाड़ी लेगी। इस गाड़ी के साथ आपको 8 साल और 1,60,000 किलोमीटर का बैटरी के साथ वारंटी दी जाती है। इस गाड़ी के साथ आपको 3 कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, gold, white and black. Price की बात की जाए तो ये गाड़ी का प्राइस 45 लाख रुपीज है, जिसके कारण मैंने इस गाड़ी को फिफ्थ पोजीशन पे रख दिया है। थोड़ा सा 40 लाख से ऊपर की गाड़ी है, लेकिन ओवरऑल काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी मज़ेदार गाड़ी है। अगर आप इस गाड़ी को चलाते हो तो आपको लगेगा कि आप एक 70 से 80 लाख के इलेक्ट्रिक गाड़ी को चला रहे हो। फोर्थ पोजीशन पे है Tata X Press T, nice and simple electric car without any electronics.
आपको कोई झंझट लेने की ज़रूरत नहीं है, ना ज़्यादा आपको इस गाड़ी के अंदर फीचर देखने को मिलेगा और ना ही ज़्यादा आपको झंझट इस गाड़ी के साथ मिलने वाला है। मेन यूज़ इस कार का आप कैब पर्पस के लिए कर सकते हैं। इसे टिगोर ईवी भी हम बोल सकते हैं विदाउट फीचर वाली। 25.5 किलोवाट आवर का बैटरी इस गाड़ी के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। 277 किलोमीटर का क्लेम्ड रेंज देखने को मिल जाएगा। अराउंड 160 टू 180 किलोमीटर का रियल वर्ल्ड रेंज आपको इस गाड़ी के साथ मिल जाएगा। नॉर्मल चार्जिंग की बात करें तो ये नॉर्मल चार्जिंग लगभग 11 घंटे ले लेती है, लेकिन अगर आप 15 किलोवाट का डीसी फास्ट चार्जिंग यूज़ करते हो तो आपको ऑलमोस्ट ये गाड़ी दो घंटे में चार्ज होते हुए दिख जाएगी। 31 किलोवाट का पीक पावर वाला मोटर देखने को मिलेगा। टॉप स्पीड आपको 80 के का देखने को मिल जाएगा इस गाड़ी के साथ। तीन साल और एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर का बैटरी के साथ आपको वारंटी दी जाती है। नो स्पेशल फीचर्स के साथ आती है, इसके साथ आपको कोई स्पेशल फीचर्स नहीं देखने को मिलेगा। प्राइस की बात की जाए तो तेरह से चौदह लाख रुपए इसका एक शोरूम प्राइस है। ये गाड़ी आपके लिए एक अच्छी चॉइस हो सकती है अगर आप कैब के लिए कोई अच्छी गाड़ी ढूंढ रहे हो तो। अब बात करते हैं तीसरी इलेक्ट्रिक कार की, जो कि है महिंद्रा की तरफ से। महिंद्रा की XUV 400 Pro, जो कि अभी हाल ही में लॉन्च हुई है। Top end E L Pro, one of the strongest electric car in India. इस प्राइस सेगमेंट में सबसे मजबूत इलेक्ट्रिक कार में से एक है। वैसे टाटा नेक्सॉन ईवी से कंपेयर की जाए तो ये उतनी वैल्यू फॉर मनी नहीं है, लेकिन बेस्ट इलेक्ट्रिक कार है अपनी सेगमेंट की। और रिसेंटली इसका फेसलिफ्ट वाला वेरिएंट भी आ चुका है। ई एल प्रो की बात करें तो ई एल प्रो में आपको 39.4 किलोवाट आवर का बैटरी पैक देखने को मिलेगा, जिसके मदद से कंपनी 450 किलोमीटर का आईडीसी रेंज क्लेम करती है। बट रियल रेंज आपको 280 टू 300 किलोमीटर का देखने को मिल जाएगा, डिपेंड्स कैसे आप गाड़ी को चला रहे हैं। साथ ही आपको 7.2 किलोवाट का वॉल माउंटेड चार्जर देखने को मिल जाएगा, जिसके मदद से ये गाड़ी सिक्स टू एट आवर्स में ये गाड़ी फुल चार्ज हो जाती है। ये गाड़ी डीसी फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करती है। 150 पीएस पावर आपको देखने को मिल जाएगा। फ्रंट व्हील ड्राइव मोटर दिया गया है। आठ साल और एक लाख अस्सी हज़ार किलोमीटर का बैटरी वारंटी आपको इस गाड़ी के साथ मिल जाती है। और इस गाड़ी के साथ आपको ज़रूरत के सारे ही फीचर मिल जाते हैं। सिक्स एयर बैग्स आपको इस गाड़ी के साथ मिल जाएंगे। पांच आपको सिंगल टोन कलर और डुअल टोन कलर देखने को मिल जाएंगे। प्राइस की बात की जाए तो सोलह लाख चौहत्तर हज़ार रुपये है और टॉप एंड मॉडल का प्राइस सत्रह लाख उनचास हज़ार रुपये है। अगर आप इस गाड़ी का फुल वीडियो देखना चाहते हैं, वॉक राउंड रिव्यू देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वहां से आप वीडियो देख सकते हैं। सेकंड पोजीशन पे है एमजी की तरफ से आने वाली MG ZS EV, best electric car under thirty lakh rupees. तीस लाख के अंदर सबसे मस्त इलेक्ट्रिक कार में से एक है। डिसेंट रेंज मिल जाता है और प्रीमियम इंटीरियर मिल जाता है। रिसेंटली हमने हैदराबाद टू गोवा ट्रिप इस इलेक्ट्रिक कार से किया हुआ है, उसे भी आप जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक है देख सकते हैं। इस गाड़ी के साथ आपको 50.3 किलोवाट का बैटरी पैक देखने को मिलेगा। कंपनी 400 किलोमीटर का क्लेम रेंज करती है, लेकिन आपको 310 किलोमीटर का रियल वर्ल्ड रेंज आपको देखने को मिल जाएगा इस गाड़ी के साथ। 176 पीएस का पीक पावर आपको इस गाड़ी के साथ मिल जाएगा। 140 के एमपीएच का टॉप स्पीड के साथ ये गाड़ी चली जाती है। जीरो टू हंड्रेड की स्पीड जाने में ये गाड़ी 8.5 सेकंड लेती है। जीरो टू 80 परसेंट चार्ज होने में ये गाड़ी 50 किलोवाट के डीसी फास्ट चार्जर से 60 मिनट के लगभग में चार्ज हो जाती है और 9 घंटे के लगभग में 7.4 किलोवाट का एसी वॉल माउंटेड चार्जर जो होता है, जो गाड़ी के साथ मिलता है, उससे चार्ज हो जाती है। Red colour, grey colour, black colour, white colour आपको इस गाड़ी के साथ देखने को मिल जाएंगे। इस गाड़ी के साथ आपको एडास लेवल टू फीचर भी देखने को मिल जाता है। आठ साल और डेढ़ लाख किलोमीटर का बैटरी की वारंटी आपको इस गाड़ी के साथ दी जाती है। इस गाड़ी के साथ आपको तीन वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे। स्टार्टिंग प्राइस अट्ठारह लाख अंठानवे हज़ार रुपये है और टॉप एंड मॉडल का प्राइस तेईस लाख अंठानवे हज़ार रुपये है। और वैसे मैंने इस गाड़ी का फुल डिटेल रिव्यू वीडियो भी कर रखा है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वहां से आप वीडियो देख सकते हैं। फाइनली हम आ चुके हैं फर्स्ट पोजीशन पे और फर्स्ट पोजीशन पे है टाटा की तरफ से आने वाली Tata Punch EV। रिसेंटली ये गाड़ी लॉन्च हुई है और best value for money electric car बन के आ चुकी है इंडिया मार्केट में। 25 किलोवाट आवर का एक आपको बैटरी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और एक आपको 35 किलोवाट आवर का बैटरी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। 25 किलोवाट आवर का बैटरी ऑप्शन की मदद से ये गाड़ी 315 किलोमीटर का रेंज क्लेम करती है और 35 किलोवाट आवर के बैटरी मदद से ये गाड़ी 421 किलोमीटर का आईडीसी रेंज क्लेम करती है। जो 421 किलोमीटर वाला आईडीसी रेंज वाला गाड़ी है उसके साथ आपको 90 किलोवाट का पीक पावर मोटर देखने को मिल जाएगा और जो 25 किलोवाट आवर वाला बैटरी ऑप्शन है उसके साथ आपको 60 किलोवाट का पीक पावर वाला मोटर देखने को मिल जाएगा। जीरो टू हंड्रेड की स्पीड जाने में ये गाड़ी नाइन सेकंड ले लेती है। आठ साल और एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर का बैटरी की वारंटी मिल जाती है इस गाड़ी के साथ आपको। कलर ऑप्शन की बात करें तो वाइट, ग्रीन, रेड, ग्रे और एक अलग कलर आपको इस गाड़ी के साथ देखने को मिल जाएगा। टोटल आपको पांच कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सिक्स एयर बैग इस गाड़ी के साथ दिए गए हैं। फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड इलेक्ट्रिक गाड़ी है। Ten to eighty percent charge होने में लगभग फिफ्टी सिक्स मिनट ये गाड़ी ले लेती है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज इस गाड़ी की स्टार्टिंग प्राइस, इस गाड़ी की स्टार्टिंग प्राइस ग्यारह लाख रुपए है, सिर्फ और सिर्फ ग्यारह लाख रुपए। वैसे इस गाड़ी का भी मैंने डिटेल रिव्यू कर रखा है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके आप वहां से वीडियो देख सकते हैं। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, बेल आइकन भी दबा सकते हैं और कमेंट करना चाहते हैं तो कमेंट भी कर सकते हैं अगर आपको किसी प्रकार की और भी जानकारी चाहिए तो। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।